अगर कोई ऐसा ओटीटी प्लेटफॉर्म है जिसकी वेब सीरीज या जिसकी मूवी मैं देखने से बचने की कोशिश करता हूं तो वो एक ही है, ऑल्ट बालाजी। मैं कसम से यार, इनके जो मेकर्स हैं उनकी इतनी घटिया मानसिकता है, उनकी जो वेब सीरीज या मूवी देखते हैं ना, सर में दर्द हो जाता है। लिटरली अभी मेरे सर में इतना ज्यादा दर्द हो रहा है जब ये सीरीज में देख के हटा तो एक बार मन तो क्या यार छोड़ यार, कैसा रिव्यू करते हैं, एक बार तू सो जा यार, कुछ भी नहीं जाएगा अगर तू इसका रिव्यू नहीं करेगा। बट फिर मैंने सोचा यार जब ये कचरा देख ही लिया तो थोड़े बहुत शब्द इसके बारे में बोल देते हैं। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करूंगा Paurashpur या पुरुषपुर, जो भी इस वाहियात घटिया वेब सीरीज का नाम है, इसके बारे में। देखो, इसे एक तरीके से आप सेमी पॉर्न वेब सीरीज कह सकते हो, क्योंकि ऑल्ट बालाजी के जो मेकर्स हैं उनके पास दिमाग की भारी मात्रा में कमी है, तो उन बेचारों से कोई नया कंटेंट तो सोचा जाता है नहीं, तो वो क्या करते हैं, मतलब पोर्न मूवी देखते हैं और उसी का मतलब कॉन्सेप्ट चेप देते हैं एक सीरीज बनाकर। मैं आप लोगों को इसकी थोड़ी बहुत कहानी के बारे में बता देता हूं। फिर इसके कुछ एक ऐसे सीन है जिसको देखकर लिटरली मुझे बहुत ज्यादा हंसी आ गई थी, इतनी घटिया डायरेक्शन उन्होंने की है। खैर छोड़ो छोड़ो, उसकी हम थोड़ी देर में बात करेंगे। एक राज्य है जिसका नाम है Paurashpur या पुरुषपुर जो भी है, तो वहां पर एक राजा है भद्र सिंह। भद्र सिंह उसका राजा राजा वो बहुत ज्यादा अय्याश है, औरतों को कुछ समझता नहीं, उनको मतलब अपनी पैरों की जूती समझता है, और उसकी काफी सारी रानियां हैं, कुछ गायब हो रही हैं, ऐसा ऐसा इसमें सीन दिखाया गया। तो इसकी एक प्रमुख रानी है, उसका नाम क्या, एक मिनट में नाम देख लेता हूँ, हाँ उसका नाम है मीरावती। तो इसकी स्पेशल रानी है, क्योंकि दूसरी रानियों को मतलब दूसरी रानी क्या दूसरी लड़कियों को ढूंढ ढूंढ के इसकी रानी बनाती रहती है। इसकी हर दिन शादी होती है एक तरीके से, ऐसे समझो। मतलब क्या कंटेंट है यार। ट्विस्ट आता है जब राजा की जो रानियां हैं वो एक एक करके गायब हो रही हैं, मतलब एक एक करके क्या, जैसे इसकी शादी होती तब भी गायब हो जाती। अब कौन कर रहा है इसके लिए तो ये सीरीज देखनी पड़ेगी, वैसे ना ही देखना तो ज्यादा अच्छा रहेगा। तो ये जो रानी है, ये जो मीरावती जो रानी है, अब ये चाहती है कि ये सत्ता पलट दे, अब राजा को हटाकर खुद ही वहां की रानी बन जाए, इसलिए ये प्लानिंग कर रही है। अब बहुत सारी चीजें हैं इसके अंदर, उल्ट पुलट जो भी ये कचरा, ये खिचड़ी जो भी इन्होंने बनाई है, यही वाहियात इसकी कहानी है। पूरी की पूरी सीरीज वल्गर है यार, इतना घटिया डायरेक्शन। मैं तो ये सोच रहा हूँ यार इन इंसान को डायरेक्टर बना किसने दिया। अब मुझसे ये एक्सेप्ट मत कर देना कि इतनी वाहियात सीरीज देखने के बाद मैं कुछ अच्छा या प्यार से बोलूंगा। और जो इसमें जो Annu Kapoor सर है, तो यार इतना ज्यादा बुरा लगा जो वो काम कर रहे थे, वो जो इतनी घटिया वेब सीरीज में इतना इनको घटिया रोल दे रखा था लिटरली यार। एक तो वो परेश रावल सर जिनको कुली नंबर वन में इतना बेकार रोल दिया गया यार, हैरान हो रहा था यार इनको क्या जरूरत थी ऐसे ऐसे घटिया रोल करने की। और फिर अब ये Annu Kapoor सर को इतने बढ़िया कलाकार और इतने अच्छे अच्छे कलाकारों को क्या काम दिया जा रहा है, कैसे कैसे रोल इनको दिए जा रहे हैं। देखो इन मंद बुद्धियों का दिमाग तो मुझे लगता है भन्ना गया है। अब इन्होंने कॉपी भी कर डाली, मतलब 300 की जो मूवी है वो जैक्सिस का जो एक करेक्टर है उसकी एक कॉपी इसके अंदर एक बोरिस नाम का एक इंसान कर रहा है। और तो और कमबख्तों ने असैसिन क्रीड के जो गेम है उसके करेक्टर की कॉस्ट्यूम तक कॉपी कर ली इसमें। इस सीरीज के लास्ट के एपिसोड में एक सीन आता है जिसमें मीरावती, जो मीरावती है, जो महारानी जो भी नाम है, इसको भद्र सिंह कहता है कि तूने मेरा अपमान करा है, तूने मुझे धोखा दिया, तो इसको जलाने का आदेश देता है। तो पूरी मतलब एक राज्य के अंदर बीचों बीच में उसको खड़ा करके, चौराहे में खड़ा करके उसके ऐसे हाथ बांध रखे, ऐसे हाथ यहां से बांध रखे, तो बेड़ियों से बांध रखे, तो जो साइड से जो बांधने के लिए जो बेड़ी है मीरावती के, इतनी बड़ी है वो, मतलब समझो ये एक हाथ समझो और इसके ऐसे मतलब आसानी से निकल सकती। मैं क्या करूं, मतलब ऐसी बेड़ियों से वो मीरावती को बांध रखा है, मतलब ऐसी दो तीन रानियों के हाथ एक सिंगल बेड़ी के अंदर आ जाए। तो मुझे लगता है कि इन्होंने जो Shilpa Shinde हैं, इन्होंने एहसान कर दिया डायरेक्टर के ऊपर का भाई साहब डायरेक्टर आप बैठे रहो, टेंशन ना लो, आप आप नहीं मत लाओ, ऐसी छोटी मोटी मत लाओ, मैं इसको ऐसे पकड़ के खड़ी हो जाऊंगी, लोगों को लगेगा कि हाँ ना मैंने पकड़, मतलब इन्होंने बांध रखा है। और अब मैं वीएफएक्स की बात करूं, वीएफएक्स वीएफएक्स <laughs> नहीं है यार, इतना घटिया वो क्या है वो, वीएफएक्स भी शर्मा जाए इनको, मुझे नहीं लगता इनको वीएफएक्स कोई चीज होती है, इनको पता भी हो। कहानी क्या यार, कहानी के लिए तो दिमाग खर्च होता है ना यार, वो इन बेचारों के पास तो दिमाग खर्च किया गया, खर्च तो तब करते हैं ना जब इनके पास होता, खाली दिमाग कहां से खर्च करेंगे। तो इन्होंने क्या किया, लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए, वैसे भारत की जनता ज्यादातर बेवकूफी है यार, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि देख सकते हो कि आईएमडीबी के ऊपर इसको 7.5, 7.4 की रेटिंग मिली हुई है आउट ऑफ 10 में से। तो सोचो यार, इसमें सेमी पोर्न दिखाकर लोगों को अट्रैक्ट किया गया, वल्गर सीन दिखाकर। सच्ची इस पूरी सीरीज को अगर एक ही शब्द से मुझे डिफाइन करना हो तो मैं एक ही शब्द यूज करूंगा, वो है वल्गर। पूरी की पूरी सीरीज इतनी घटिया, सर दर्द, वल्गर है ये। और ये जो लोग हैं ऐसा कॉन्सेप्ट निकालते रहेंगे, क्योंकि भारत में ऐसे घटिया कॉन्सेप्ट को ग्रहण करने वालों की संख्या कम नहीं है। बहुत सारे जो लोग हैं वो यही घटिया सेमी पोर्न, सॉफ्ट पोर्न यही देखने के लिए तैयार बैठे रहते हैं कि हाँ ये सब चीजें हम देख लें, भले ही इनके दिमाग पर इनके बहुत, बहुत ज्यादा असर पड़ता हो, इनको तब कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बट ये चीजें देखेंगे। लेकिन जब तक आप खुद अपने आप को नहीं बदलेंगे, ये लोग भाई साहब ऐसे घटिया चीजें निकालते ही रहेंगे। तो यार ऐसी ऐसी चीजों से दूर रहो, सच कह रहा हूं यार, तुम्हें इससे कुछ भी सीखने को नहीं मिलेगा, ऊपर से सर में दर्द और हो जाएगा। और जिनके पास दिमाग की कमी है यार, मैं देखूं उनके लिए तो कुछ कह नहीं सकता, क्योंकि तुम जाओगे और इस घटिया सीरीज को देखोगे और मुझे पता है तुम लोग क्या करने वाले हो। फिर मेरी तरफ से इस सीरीज को मैं देना चाहूंगा 1 आउट ऑफ 10 स्टार। अगर किसी ने इस सीरीज देख रखी है तो प्लीज कमेंट करके मुझे बताना कि आप लोगों को कैसी लगी। अगर जिन्होंने नहीं देखी तो बेशक इसे स्किप कर सकते हो, स्किप क्या है, इसको डिलीट कर दो, जो मर्जी कर लो, बट इसे मत देखना। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।
钱出你懂的。 Yeah, yeah. そこ時に。